Good morning, welcome to my channel. आज देखते हैं इंजेक्शन vasopressin infusion कैसे देते हैं। ये one of emergency drug used in ICU. Preparation, इसकी वन एम्प्यूल में होता है twenty units per ML solvent. इसको हम नॉर्मल सलाइन या फाइव परसेंट डेक्सट्रोज में डाइल्यूट कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, हमें फोर्टी यूनिट vasopressin लेना है, that is two M L plus thirty eight M L of N S और फाइव परसेंट डेक्सट्रोज। तो टोटल सोल्यूशन हो जाता है फिफ्टी एम एल। तो forty units in forty M L, तो one M L is equal to हो जाता है one unit of injection vasopressin. इसको फिफ्टी एम एल में भी डाइल्यूट कर सकते हैं, बट ये कैलकुलेशन थोड़ा इजी रहता है, इसीलिए ऐसे करते हैं। तो रेट ऑफ इन्फ्यूज़न, इसकी प्रिस्क्राइब डोज होती है zero point zero one to zero point zero four unit per minute. अब रेट ऑफ इन्फ्यूज़न का हमारा जो स्टैंडर्ड फार्मूला है वो अप्लाई करते हैं। इसमें होता है डिज़ायर्ड डोज, जितनी डोज हमें एडवाइस की गई है, इनटू क्वांटिटी, टोटल क्वांटिटी कितनी है सॉल्यूशन की हमारे पास, और टाइम इन मिनट्स, और अवेलेबल डोज, अवेलेबल डोज और ड्रग कंसंट्रेशन कितनी है हमारे पास। टोटल जो टोटल सॉल्यूशन है फोर्टी एम एल, उसमें जितनी भी हमारे पास अवेलेबल डोज है वो होती है। तो, तो कि मान लिया कि प्रिस्क्राइब डोज है zero point zero one M L इस per hour, sorry unit per hour, तो इसका फाइनली आ जाएगा zero point six M L per hour. तो अब देखते हैं कैलकुलेटेड डोज। इसकी minimum to maximum dose calculate कर रखी है इसमें, जिससे हम ये इन्फ्यूज़न देते हैं, जिस रेट से हम इन्फ्यूज़न देते हैं। तो जैसे डोज है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, तो एम एल पर आवर होगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स, जो हमने अभी कैलकुलेट किया था। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू है तो इन्फ्यूज़न रेट होगा one point two, zero point zero three unit है तो one point eight M L per hour, और zero point zero four M L है तो टू पॉइंट फोर आवर। इसकी maximum dose two point four M L per hour पे होती है, यानी zero point zero four units per hour. इससे ज़्यादा डोज नहीं देनी होती, पेशेंट को कार्डियक अरेस्ट आ सकता है। Thank you.